मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स बेटा ये 2020 का PHYSICS का क्लास TWELFTH का HBSE बोर्ड का है। इसमें चार के चार कंप्लीट सेट है बेटा, SET A,B,C,D। आपने इंस्ट्रक्शंस की नहीं नेसेसिटी यहाँ पर पढ़ने की, आपने क्या देखना है कि क्वेश्चंस किस टाइप के आए हुए हैं 2020 के सेट में। बेसिक बात ये देखनी है। इससे पहले मैंने प्लेलिस्ट बनाकर बेटा सारे के सारे, अ, 2017 से लेकर सारे सेट अपलोड कर दिए। 2017 से लेकर लॉजिक सिंबल ऑफ नॉर का कितना आसान सा कुछ, ठीक है जी। बस ध्यान से पढ़ते जाओ और देखते जाओ और क्वेश्चंस देखते जाओ। बेसिक बात यह कि क्वेश्चंस देखते जाओ कि किस टाइप के आए हुए हैं। फिर हमने डिफरेंशिएट करना है, फिर हमने अपना 22-23 वाला जो कि आज आपका पेपर हो चुका है उसके अकॉर्डिंगली देखना है कि कहाँ से किस टाइप के क्वेश्चंस उन्होंने पुटअप किए हुए हैं। बेटा ये मैं सारा कुछ इसलिए अपलोड करती हूँ सीक्वेंस बनाकर कि बच्चे ने कभी भी फिर भी तुम लोग यूजीसी की तैयारी करोगे, सीनियर क्लासेस में पढ़ोगे जाकर, है ना, तुम्हें कहीं से एक्सप्लोर नहीं करना पड़ेगा ये क्वेश्चंस की हाई किस टाइप के क्वेश्चंस है, क्या क्वेश्चंस है। और सेकंड बात, मैंने सारे के सारे बेटा इसकी ना जो भी क्वेश्चन पेपर आपको जहाँ से भी कुछ भी चाहिए पूरा मैंने गूगल ड्राइव में रख दिया। आपको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत नहीं पड़नी, क्योंकि एक्सप्लोर कर, करने में थोड़ा सा टाइम तो देखो लग जाता है इसको ना, क्वेश्चन पेपर्स वगैरह ढूँढने में। तो वहाँ पर मैंने सीक्वेंस बनाकर रख दिया, आप कुछ भी बिल्कुल ही फ्री आराम से डाउनलोड, डायरेक्ट क्लिक करोगे डाउनलोड हो, हो जाएगा आपके, ठीक है जी। जो जो मैं यहाँ आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो सब का सब ये 64 पेजेस की है बेटा पीडीएफ, ठीक है। 2020 का SET A,B,C,D है, 64 पेजेस की है। बस जस्ट मैं क्वेश्चन आंसर्स दिखा, क्वेश्चंस दिखाने आई हूँ आपको, ठीक है जी। और मेरे पास 3 सेट, अ, क्वेश्चन आंसर्स के भी हैं, सोल्यूशन भी है 3 सेट का, 80-80 मार्क्स का बना हुआ। अगर कभी वो पॉसिबल हुआ वो भी आपके साथ हम शेयर कर देंगे जी, ठीक है। पूरे का पूरा सोल्यूशन मैं कोशिश करूँगी कि वो भी अपलोड कर दूँ इसी लिस्ट में बेटा, ठीक है। सेट बी, सेट बी देखिए 2020 का, ठीक है। इसी लिस्ट में प्ले लिस्ट को एक्सप्लोर किया करो, किसी भी सब्जेक्ट की जो होती है प्ले लिस्ट। रैंडमली क्वेश्चंस तो चलो एक दो पता लग जाता है, बट प्ले लिस्ट देखा करो कि उन्होंने कैसे सीक्वेंस में अपलोड किया हुआ डाटा, उससे आपकी सिलेबस की सेटिंग हो जाती है और आपको अच्छा सा समझ लग जाता है कि भाई आपके सिलेबस में क्या क्या है क्या नहीं है ना। पिछले वाले सेट में नैंड नोर का ट्रूथ टेबल एक्सप्लेन करने आया हुआ था, यहाँ पर उनके सिंबॉलिक पूछ लिए गए कि सिंबल्स क्या होते हैं ना। और मॉड्यूलेशन का भी 3-4 पेपर्स में डिस्कस कर रखा है मॉड्यूलेशन का, ठीक है। 2020, 21, 22 में बेटा थोड़ा सा पेपर पैटर्न चेंज हुआ था, ठीक है। 20, 21, 22 बस देखो सतारह, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, उन्नीस, बीस सेम रहा था सब कुछ, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस सब कुछ सेम रहा था, बिल्कुल एक जैसा। अच्छा जी, इक्कीस, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, ये दो सेशन ऐसे थे जब आपका paper pattern part one and part two में आया था। ठीक है, पार्ट वन को पहले दे दिया जाता था क्वेश्चंस, आप हल करते थे, वो वापस दे देते थे, वहीं बैठे बैठाए, ये नहीं कि बाहर जा सकते थे, नहीं, ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर से रूम से बाहर नहीं जाना होता था, वहीं बैठे बैठाए आपको नेक्स्ट शीट दे दी जाती थी, फिर वो आप उसका आंसर लिखते थे। ठीक है, सेकंड नंबर शीट दे दी जाती थी वहीं बैठे बैठाए। बीस और इक्कीस में ऐसा रहा था कोविड के कारण, नहीं सॉरी बीस नहीं इक्कीस एंड बाईस में, इक्कीस एंड बाईस में, बीस में तो क्या रहा था बच्चे, बीस में कोई पेपर हो गया था, कोई नहीं हुआ था। सेट सी देखिए बेटा दो हज़ार बीस का, बीस में देखो ध्यान से सुनो बेटा, बीस में क्या हुआ था, ड्यूरिंग द सेशन एकदम से आप रोला पड़ा था बेटा कि हाँ भी लॉकडाउन लग रहा है और पेपर नहीं होएंगे स्टूडेंट्स के, ना, जैसे कॉमर्स वालों का अकाउंट्स या बिजनेस का था कुछ, शायद दोनों में से कोई पेपर था, बस जो हो चुके थे, जिन जिन स्टूडेंट्स के जो जो पेपर हो चुके थे, मैं 2020 के सेशन की बात कर रही हूँ, सेशन ही बस 2020 में, मतलब कि मार्च 2020, फरवरी 2020 की बात कर रही हूँ, जो पेपर्स हो चुके थे उन्हीं बेस पे बाकी पेपर्स की असेसमेंट लगा दी गई थी। ठीक है जी, 21 एंड 22 में प्रॉपर पेपर हुए थे, पर वो पेपर कैसे आए थे, पार्ट्स में आए थे, पार्ट वन पार्ट टू। ठीक है, 21 एंड 22 दो सेशन ऐसे गए थे, और 23 नॉर्मल आ गया अपना, सतारह अठारह उन्नीस उन्नीस बीस के जैसा ही। ठीक है, 23 वाला सेशन अपना वैसे का वैसा आ गया जैसे अपना प्रीवियस था बस। ठीक है जी, चलिए ये सी सेट चल रहा है आपका 2020 के सेशन का। ये वाला क्वेश्चन तो बहुत ही बार रिपीट हो चुका है बेटा। Resistant, calculate the equivalent resistance between the points A and B in the given figure. कितने सेट्स में ये फोर्थ नंबर क्वेश्चन रिपीट हो चुका है ये वाला तो। ठीक है, डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन वाला, डेरिवेटिव्स वाला। लेंज लॉ तो नहीं देखा अभी मैंने किसी क्वेश्चन में बेटा ना, कैपेसिटी और रेसिस्टेंस। चलिए सी सेट है दो हज़ार बीस का, बी दो हज़ार बीस का सी सेट। ये बोहर वाला तो बच्चे बारी बारी आ चुका है ये भी। Discuss the three postulates of Bohr's model for hydrogen, hydrogen atom.
ठीक है जी, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर देखिए, फाइव फाइव मार्क्स वाले है ना जी। इसका आंसर चलो बीस हो गया। और जो लॉन्ग क्वेश्चन है इसकी चॉइस उन्होंने लिखी हुई है, ब्लू प्रिंट हम डिस्कस करेंगे ना आज अभी एंड में, उसमें देखना उन्होंने लिखा है कि वैसे आपको चॉइस नहीं दी जाती, पर ब्लू प्रिंट में लिखा होता है। बट ये सारा कुछ ना मार्क्स की, ये अपना आ गया जी 2020 का SET D लास्ट सेट है, देखिए ध्यान से। ये जो मार्क्स की बाइफर्केशन लिखी होती है ना, वो ब्लू प्रिंट, ब्लू प्रिंट का मतलब ही यही होता है कि कितने कितने नंबर के कितने कितने क्वेश्चन आएंगे और चॉइस किस क्वेश्चन में रहेगी। बेटा स्टार्टिंग से ही ना देखो, ये तो मैं आज अपडेट कर रही हूँ इस वाले पेपर्स को, है ना, इन किन के लिए कर रही हूँ, जो अभी क्लास ट्वेल्थ में है, जो एग्जाम्स दे रहे हैं। पर अब तुम नए स्टूडेंट भी आओगे जो अभी क्लास इलेवेंथ में है, तो आप बच्चों ने स्टार्टिंग से ही अपना सारा सिलेबस सब कुछ अच्छे से देख के कोऑर्डिनेट करके स्टार्टिंग से ही प्रेपरेशन करनी है, सो that कि अच्छे से याद करके जाए, नहीं तो पेपर में याद सब कुछ किया होता है बट पेपर में जाके भूल जाते हैं। वो रीज़न क्या है, क्योंकि हम उसको रिवाइज नहीं करके जाते बेटा। सीए जो बच्चे करते हैं ना, फाउंडेशन सीए इंटरमीडिएट करते हैं, सीए में स्पेसिफिकली एडवाइस दी जाती है कि भाई तुमने तीन घंटे में तीन तीन बुक्स चार चार बुक्स का सिलेबस आना होता है, एटलीस्ट फोर टाइम्स तुम रिवाइज करके जाओ, है ना, तभी बेटा क्लियर होते हैं। इस बारी तो सीए का रिजल्ट फाउंडेशन का बहुत ही कम गया बेटा, बहुत ही बहुत ही अच्छा नहीं गया बेसिकली सीए फाउंडेशन का रिजल्ट। तो रीज़न ही यही है ना, हम कच्चा पक्का सा याद कर जाते हैं, वहाँ पर होच पोच हो जाता है, आधा भूल जाते हैं, आधा कहीं का पार्ट किसी में लिख जाते हैं, भूल जाते हैं। वो रीज़न बस यही होता है कि रिवाइज नहीं किया होता, बेसिक बात है। हर चीज़ कम करो, सिलेबस कम करो या ज़्यादा करो, बट रिवीजन अच्छे वाली ज़रूर होनी चाहिए। फोटोन क्या होता है फिफ्टींथ, ठीक है जी। ट्रांसफार्मर वाला फिर से आ गया देखो, SET D का अब आ गया जी, ये SET D का लॉन्ग क्वेश्चंस आ गए जी, ठीक है जी, लॉन्ग क्वेश्चंस। नाइनटीन्थ नाइनटीन्थ क्वेश्चन के साथ चॉइस आ गई जी। अब आ गया जी ट्वेंटियथ एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप के बारे में, माइक्रोस्कोप, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग से क्वेश्चन आ रहा है जी। क्या रट्टे लगाने हैं, तो आम रूटीन क्या हम बचपन से देखते आते हैं अपनी लैब्स में ना, PHYSICS PHYSICS केमिस्ट्री बायो वगैरह की लैब में। चलो ये तो PHYSICS की लैब का है। चलो बेटा ये 2020 का भी A B C D upload कर दिया गया, प्लेलिस्ट बना दी बेटा, वहाँ से आप, आप एक्सप्लोर कर सकते हो डाटा, और गूगल ड्राइव का लिंक भी शेयर कर दिया मैंने।